रात के चमकते आस्मान में जब हम सर उठा कर देखते हैं तो हमें अपने सोलर सिस्टम के कुछ ग्रह और ब्रह्मान्ट के लाखों सितारे दिखाई देते हैं इन सब में एक एक सितारा हमारी प्रिथ्वी से लाखों गुना बड़ा है और इन सब के बीच की दूरी हजारों प्रकाश वर्ष है लेकिन फिर भी ये लाखों सितारे हमारे इस छोटे से आस्मान में हम देख पा रहे हैं कितना अद्भूत है हमारा ये प्रमभान अंतरिक्ष की यह सुंदरता हमें हमारी सारी चिनताओं परिशानियों दुख दर्द को एक बार के लिए भुला देती हैं अगर इसी अंतरिक्ष को और गहराई से हम जानेंगे तो ये हमारे दिमाग को शान्त कर देगा हमें इसे चाहिए तो चलिए आज सभी चिंताओं को छोड़ कर सब कुछ भूल कर सिर्फ कुछ समय दीजिए इस अंतरिक्ष की सैर करने को क्योंकि ऐसा मौका दोबारा कभी नहीं मिलेगा चलिए चलते हैं हमारे अंतरिक्ष के सफर पर हमारे अंतरिक्ष यात्रा शुरू होती है हमारे अपने प्यारे क्रह पृत्वी से हम अपनी पृत्वी से 90 किलोमेटर उपर आ चुके हैं अपनी सभी चिंताओं को छोड़ कर कितनी प्यारी है हमारी धर्थी और ये है हमारा चांद इसकी सतह पर बने हजारों क्रेटर्स इस बात के गवा है कि लाकों वर्ष पहले करोडों एस्टेरॉइट्स की वर्षा यहां हुई होगी चांद से कुछ ऐसी दिखाई देती है हमारी प्रित्वी चांद की इस वीरान भूमी पर कहीं कोई जीवन दिखाई नहीं देता है और ये है नील ओम्स्ट्रॉंग के पहले फुट्प्रिंट्स जो आज भी चांद की सतह पर मौजूद है और करोडों सालों तक रहेंगे चलिए अब हम चलते हैं किसी और ग्रह पर प्रित्वी से 125 मिलियन किलोमेटर दूर ये है वीनस ये हमारे ग्रह प्रित्वी की बहन है इसे हम प्रित्वी से नंगी आँखों से देख सकते हैं पूरब में ये नए दिन का स्वागत करती है तो पश्चिम को रात में अलविदा कहती है ये आकार और गुर्तवा कर्शन बल में प्रित्वी के बराबर है लेकिन अंदर जाकने पर ये किसी नर्क से कम नहीं है इसके एट्मोस्वियर में सल्फियूरिक एसिट से बने बादल है और यहाँ सियोटू की मात्रा काफी अधिक है वीनस का ये एट्मोस्वियर इसे काफी गर्म रखता है सूर्य से बुद्ध की अपैक्षा दूर होते हुए भी यह बुद्ध से काफी गर्म है यहाँ सर्फेस टेंपरिचर 900 दिग्री है जीवन की कल्बना तो यहाँ संभव ही नहीं यहाँ पर एक दिन यहाँ की एक साल से इपड़ा होता है अब हम इस वातावरण में अधिक देर तक नहीं रह सकते चलते हैं हमारे अगले पड़ाओ पर यह है हमारा सूर्य इसकी चमक में छुपा है हमारा अगला पड़ाओ मर्करी यानि बुद्ध सूर्य के पास होते हुए भी यहाँ दिन और रात के तापमान में जमीन आस्मान का अंतर है रात में माइनस 275 डिग्रीज तो दिन में 800 डिग्री बुद्ध ग्रह की कोर हमारे चान जितनी बड़ी है जो की आइरें से बनी है और इसकी उपरी परत पत्रीली है इसे हम एक लोहे का गोला कह सकती है और ये है हमारा तिव्य सूर्य इसी पर सभी ग्रह टिके है और टिका है हमारी प्रित्वी पर जीवन यही किसी घोड़े की तरह अपने रत में सभी ग्रहों को खुमाता है इसकी साथ रश्मियों का प्रकाश हमें जीवन देता है ये इतना विशाल है कि इसमें हमारी पृत्वी जितनी तेरा लाग पृत्वी समा सकती है इसकी सर्फेस का तापमान 6,000 डिगरी सेल्सिस है सूर्य हर सेकंड लाखों टन पदार्थ को एनरजी में बदल रहा है सूर्य के अंदर के दुनिया को हम कभी और देखेंगे फिलहाल हमें चलना चाहिए वहाँ जहां हमारा भविष्य हमारा इंतजार कर रहा है जहां हम भविष्य में अपनी कॉलनी बसाएंगे मार्स हमारी एक मात्र आशा है भविष्य की क्योंकि सिर्फ यही एक क्रह है जहां हम अपनी पहली बस्ती बसा सकने यहां का atmosphere प्रित्वी की अवेक्षाप पतला है और ओजोन गेस के अभाव में यहां radiation से बचना संभाव नहीं है अब तक यहां जीवन का कोई नामों निशान हमें नहीं मिलाए हो सकता है यहां का जीवन लुप्त हो गया हो जिस तरह प्रित्वी पर कई बार हो चुका है यह है Olympus मंगल का सबसे बड़ा पहाड जो कि प्रित्वी पर Mount Everest से भी तीन गुना पड़ा है मंगल की यह घाटियां बयान करती है कि कभी यहां पर पानी भाग करता होगा और अगर पानी था तो जीवन भी रहा होगा लेकिन आखिर जीवन था तो जीवन गया कहाँ हो सकता है कि जीवन ने यहीं से प्रित्वी पर चलांग मारी हो यह तो भविश्य ही बताएगा अब हमें मंगल को अलविदा कहना चाहिए मंगल से दूर चलते वाग अब हमारी यात्रा थोड़ी मुश्किल हो सकती है क्योंकि हमें गुजरना होगा लाखों आवारा गूमते एस्टिरोइड के समुद्र से यह एक एस्टिरोइड बैल्ट है जो मंगल और ब्रहस्पती के बीच है यह सभी एस्टिरोइड वो बदकिसमत चट्टानों के टुकड़े हैं जो एक ग्रह में तबदिल नहीं हो पाए और solar system के बनने से लेकर अब तक ये आवारा चट्टानों के टुकड़े किसी ना किसी को अपना शिकार बनाही लेते हैं खैर अब हम आसानी से इन्हें पार कर चुके हैं और पहुँच चुके हैं पृत्वी के रक्शक गुरू प्रहपर सोलर सिस्टम के निर्मान से लेकर अब तक इसने हजारों बार प्रित्वी को बचाया है गैस का ये गुबार इतना विशाल है कि हमारी जैसी हजार प्रित्वी को ये अपने अंदर शरण दे सकता है ये देखी तक ग्रेट रेड स्पोर्ट ये एक तूफान है जो प्रित्वी से तीन गुनाब बढ़ा है और पिछले तीन सो सालों से लगातार यहां उत्पात मचा रहा है ऐसे कई तूफान जूपिटर में चलते रहते हैं यहां की बिजली का एक स्पार्क दस हजार वोल्ट के बराबर हैं ऐसे बिजली के जटके यहां पर चलते ही रहते हैं इसके अंदर जाना खत्रे से खाली नहीं होगा हमें इसके पास एक पड़ाव ढोड़ना चाहिए यहां से हमें एक दूसरी आशा की किरण दिखाई दे रहे हैं जहां जीवन की संभावना भी हो सकती है यह है जुपिटर का दूसरा चंदरमा यूरोपा इसकी सतह पूरी तरह से बर्फ से ढखी है संभाव है कि इस बर्फ के नीचे पानी हो और वहां जीवन पनप रहा हो इसे जानने के लिए हमें यहां कोई स्पेस मिशन भेजना होगा लेकिन इसकी पड़ोसी ग्रहे पर इंसान का एक दूद पहुँच चुका है ना सका कैसीनी स्पेस प्रोब जो चक्कर लगा रहा है एक रेंग प्लैनेट शनी के शनी जिसे हमने पृत्वी से कई बार निहा रहा है शनी ग्रह काफी बड़ा होते हुए भी इतना हलका है कि यह पानी में तैर सकता है इसकी रिंग्स इतनी बड़ी है कि प्रित्वी से चांद तक की दूरी तक समा सकती है और ये है शनी ग्रह का चंद्र टाइटन हमारी तीसरी आशा की किरण जहां जीवन संभाव हो सकता है इसके अंदर एक एट्मोस्फियर है हवाएं है बारिश भी है और यहां तक की सीजन्स भी है नदियान जीले और समुद्र भी है और देखने में प्रित्वी से काफी समान दिखाई देता है हम इनसानों ने यहां भी अपना एक दूद भेज दिया है यूगेन स्पेसक्राफ्ट इस भयंकर वातावरण में हमारा ये योध्धा यहां की इन्फॉर्मेशन हमें भेज रहा है ताकि हम इस क्रह को और अधिक जान सके टाइटन काफी ठंडा है माइनस 300 डिग्रीज ऐसे में जीवन का पनपना लगभग असंभव है अब हमें टाइटन को अलविदा कहना चाहिए क्योंकि अभी पूरा ब्रह्मान हमारा इंतजार कर रहा है हमारी मुलाकात होनी है अब शनी के दो जुड़वाँ छोटे भाई यूरेनस और नैप्चून से यूरेनस भी एक गैस चाइट है इसे आइसी प्लैनेट भी बोला जाता है और ये है इसका जुड़वाँ भाई नैप्चून इसका नैचूरल सैटलाइट ट्राइटन है जो की सॉलिड है लेकिन ट्राइटन स्टेबल नहीं है यह नैप्चून के चारों और उसके गोर्णन की विपरित दिशा में गूमता है इस वज़े से ये धीरे-धीरे टूट रहा है और एक दिन ये टुकडों टुकडों में बिखर जाएगा अब हमें आगे चलना चाहिए ये है सॉलर सिस्टम का सबसे अनलगी ग्रह है प्लूटों ये आज तक अपने सम्मान को पाने के लिए दरस रहा है इसकी कहानी हम कभी और बताएंगी फिलहाल हमें अपने सॉलर सिस्टम से बाहर निकलने का रास्ता खोजना पड़ेगा ये रहा हमारा साथी वोयाजर वन स्पेस प्रॉप जो कि एक बुलेट से 20 कुना तेजगजी से मूव कर रहा है इस पर लगी एक गॉल्ड प्लेट एक सीक्रेट कोड है हम इंसानों दोरा भेजा गया कोड ताकि ब्रमान में बसी कोई इंटेलजेंट स्पेसी उसे समझ कर ब्रमान में हमारा एड्रेस जान सकी हो सकता है ऐसा करके हमने कोई खत्रा मौल ले लिया हो लेकिन खत्रे तो अभी आगे और भी है जिनके सफर पर हमें चलना है हमें अब अपनी स्पीड बढ़ानी होगी हमारे सोलर सिस्टम से बाहर हम दूसरे सोलर सिस्टम अलफा सेंचुरी में पहुँच चुके हैं जहां एक नहीं बलकि तीन सितारे एक दूसरी का चक्कर लगा रहे हैं हम अपने घर से ट्रिलियन माइल्स दूर आ चुके हैं और हमें अब आगे लाकों करोडों मील दूर जाना होगा प्रित्वी से 20 प्रकाश वर्ष दूर ये है एक स्टार ग्लीज 581 इसकी आयू हमारे सूर्य के बराबर है और इसके पास का ये क्रह बिलकुल उतनी ही दूरी पर है जिससे यहाँ पानी बॉइल ना हो ये हमारी प्रित्वी के जैसा हो सकता है संबव है कि यहाँ जीवन हो और इससे आगी प्रित्वी से 92 प्रकाश वर्ष दूर ये है ड्विन स्टार ओफ एल गोल्ड दूसरे को और्बिट करते हैं और एक दूसरे को लगातार निगल रहे हैं ये है औरियोन मॉलिकुलर क्लाउट प्रित्वी से 1300 प्रकाश वर्ष दूर एक गैस और धूल का बादल जो हजारों प्रकाश वर्ष में फैला है और इसमें जन्म हो रहा है नए सितारों का हजारों सितारे इसमें जन्म ले रहे हैं अब हम आगे चलते हैं तूर कहीं अंत्रक्ष में ब्रह्मान में ये रंग किसने बिखे रहे हैं ब्रह्मान में दिखाए देने वाले ये रंगोली वास्ताव में किसी सितारी की मौत का रंगीन द्रिश्य है यहां किसी सितारी का भयंकर विस्वोट हुआ है और उसका पुनरजन हुआ है एक नए स्टार के रूप में जिसे कहा जाता है वाइट ड्वाफ इसका घनत तो हमारी कल्पना से बड़े है यह इतना ज्यादा घना है कि इसकी एक चमच का वजन एक टन के बराबर होगा और एक दिन हमारे सूर्य का भी यही हश्र होगा बस छे अरब साल और हम इस सुन्दर रचना को देखने के लिए नहीं बचेंगे देख पाएंगे तो इससे पहले के विनाशकारी विस्वोट को लेकिन ब्रम्हान में इससे भी बड़े सूर्य है जिनका पनर जन्म होता है एक न्यूट्रॉन स्टार के रूप में एक बड़े सूर्य ने एक विस्वोट में अपना सारा पदार्त उडेल कर ये रूप ले लिया है जोकि वाइट ट्वाप से भी काफी खतरनाग है सिर्फ बारा मेल की चोड़ाई का ये न्यूट्रॉन स्टार जिसके एक चमच पदार्त का वजन हजारों टन के पराबर होगा ये काफी तेज गोंता है प्रम्हान में कुछ ऐसे न्यूट्रॉन स्टार है जिनकी स्पिनिंग स्पीड इतनी तेज है अगर आप उनकी सर्फेस पर खड़े हो जाएं तो आप लाइट की स्पीड के 25 प्रतिशत स्पीड को अचीव कर लोगी हमें एक अज्याद चीज अपनी तरफ खींच रही है और लगता है वह इससे भी ताकतवर है ये ही है प्रम्हान का सबसे बड़ा और सबसे भयंकर दानव जिसकी भूख कभी शांत नहीं होती जिसके अंदर जाने वाली कोई चीज आज तक कभी वापस न लोट पाई है न लोट पाईगी जो पूरे ब्रम्हान को भी निकल सकता है प्रकाश भी इससे वापस नहीं लोट सकता इसके अंदर आखिर क्या है ये शायद हमेशा एक रहश ही रहेगा इसके सामने अधिक तेर तक रहना हमारे लिए ठीक नहीं होगा प्रम्हान में इन हजारों दैतियों को अपने अंदर किसने समया हुआ है ये है हमारे अपनी आकाश कंगा मिल किवे जिसने इन सभी विचितर ग्रहों पुप ग्रहों उलकाओं और सूर्यों को अपने अंदर धारन किया है इसमें 10 खरब तारे मौजूद है एक करोड से जदा प्लैक होल्स इसमें ही मौजूद है ये इतनी विशाल है कि एक छोर से दूसरे छोर तक जाने में भी प्रकाश को एक लाख साल लगेंगे इतनी विशाल आकाश कंगा में हमारा घर प्रित्वी इसके किनारे पर है जो इसकी विशालता के सामनी सागर में एक बोंद भी नहीं है अगर हमारा सोलर सिस्टम खतम भी हो जाए तो इस विशाल समुद्र को क्या फर्क पड़ेगा और क्या फर्क पड़ेगा एक समुद्र पर जब दूसरा समुद्र ही उसमें गिरने आ रहा हो हाँ और वो समुद्र है हमारी पड़ोसी आकाश कंगा एंड्रोमिडा जो हमारी आकाश कंगा से टकराने आ रही है आने वाले 6 अरब साल बाद लेकिन हमें घपराने की जरूरत नहीं है क्योंकि तब हम भी नहीं रहेंगे इस अनन्त प्रम्हान में ऐसे हजारों आकाश कंगाओं के सागर है जो इस प्रम्हान के सामने एक गूंद भी नहीं है लेकिन ये सारे सागर जिस मा सागर में तैर रहे हैं वो हमारा ब्रम्हांड है और ब्रम्हांड हमारा इंतजार कर रहा है लेकिन ब्रम्हांड से पहले हमी ब्रम्हांड की दिमाग को देखना होगा गैलेक्सीज और कलस्टर्स का पिछा हुआ ये चाल देखने में बिलकुल हमारे दिमाग की नियूरॉन्स से मेल खाता है लगता है यही हमारे ब्रम्हांड का दिमाग है जिसे हम अपनी कौस्मिक नजरों से देख पा रहे हैं और ये है हमारा ब्रम्हांड जिसमें लाखों गैलक्सीज के समुद्र तैर रहे है इसके आगे क्या है? क्या ये ब्रम्हाण भी किसी महासमुद्र का हिस्सा है ये कोई नहीं जानता और शायद जान भी नहीं सकता हम ब्रम्हाण में काफी दूर आ चुके हैं अब हमें अपने घर चलना चाहिए हम अपने घर पृत्वे पर फिर से लोड़ आए हैं लेकिन ब्रम्हान की ये सारी यादे हमारे दिमाग में तरोता जा रहेगी और ब्रम्हान का ये जपर खत्मन नहीं हुआ है क्योंकि आपने तो ब्रम्हान को जान लिया है लेकिन अपने दोस्तों और फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर जरूर करें ताकि वो भी इस ब्रह्मान की सेर कर सके तो फ्रेंड्स ब्रह्मान को अलविदा कहने के बाद में आप सबसे भी अलविदा आज के लिए बस इतना ही मैं मिलता हूँ आप से किसी अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई